आज मैं आपके साथ mutton dalcha की recipe शेयर कर रही हूँ, जो कि बहुत ही लजीज है। आप ये recipe ज़रूर बनाएं। हमें लेना है लौकी, जिसे हम कद्दू भी बोलते हैं, तुवर दाल, गोश्त। तुवर दाल को धोकर पकने रखे कुकर में दो से तीन सीटी होने तक, और ऐसे ही गोश्त को पकने रखे हल्दी पाउडर और नमक डालकर तीन से चार सीटी होने तक। अब हम लेंगे कुछ मसाले, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, अदरक लहसुन पेस्ट, बारीक पिसा हुआ नारियल, नमक, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला। अब हम लेंगे प्याज, टमाटर, पुदीना पत्ता, हरी मिर्च, भीगी हुई इमली, खट्टी भाजी, धनिया पत्ता। अब हम लेंगे पटेला, इसमें तेल डालें, कटी हुई प्याज डालें और मिलाते रहे, हल्का सा सुनहरा होने तक। अब इसमें पिसा हुआ नारियल डालकर मिलाए, हल्का सा सुनहरा होने दे। अब अदरक लहसुन पेस्ट डालें और मिलाए। अब इसमें डालें स्वाद अनुसार लाल मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला डालकर मिलाए अच्छी तरह से। अब इसमें कटा हुआ टमाटर डालें और मिलाए। टमाटर को मिलाकर उसमें नमक डालें और पकने रखें कुछ वक्त के लिए। अब खट्टी भाजी, धनिया पत्ता, पुदीना पत्ता डालकर अच्छे से मिलाएं। भाजियों को पकने रखें मसाले में पाँच मिनट के लिए। और अब हरी मिर्च डालकर मिलाएं और मसाले के अनुसार पानी डालें। अब कटी हुई लौकी डालें और मिलाते रहे, मसाले में पकने दें। अब ढककर रख दे पाँच से दस मिनट के लिए। अब हम देखेंगे मसाले में लौकी हाफ कुक हो गई है। लौकी को अच्छे से मिलाएं मसाले में। अब हमें डालना है पका हुआ गोश्त। अब मसाले में गोश्त को मिलाए और ढककर रख दे पाँच मिनट के लिए। अब मसाले में लौकी और गोश्त मिल गया है। आप देख रहे हैं जोश आ रहा है। अब पकी हुई दाल डालें और अच्छे से मिलाएं और अब भीगी हुई इमली का पानी डालें और मिलाएं, कुछ वक्त के लिए पकने रख दे। अब दरदरा सौंफ पाउडर और गरम मसाला डालकर मिलाएं और पकने रखें ढककर कुछ वक्त के लिए। आप देख रहे हैं Dalcha को जोश आ रहा है। अब इसमें कसूरी मेथी डालकर मिलाएं और पकने दे पाँच मिनट के लिए। अब धनिया पत्ता डालें और मिलाएं और आंच को बंद कर दे। लजीज mutton dalcha बनकर तैयार है। आप इस recipe को ज़रूर बनाकर देखें और हमें कमेंट में बताएं आपको हमारी recipe कैसी लगी। और चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।